मुख्य मंत्री श्री हेमंत सोरेन वा स्वास्तिय मंत्री श्री बन्ना गुप्ता ने मेडिका अस्पताल में इलाज रत शिक्षा मंत्री श्री जगननात महतो के स्वास्ति की जानकारी चिकित्सकों से ली मुख्य मंत्री ने मेडिका अस्पताल जाकर मंत्री का इलाज कर रहे मेडिकल टीम को बहतर इलाज का निर्देश दिया अस्पताल के बाहर समवादाताओं के सवालों का जवाब देते हुए मुख्य मंत्री ने कहा कि चिकित्सकों से मंत्री जी की कुशलता जानी है शिक्षा मंत्री दस दिनों से अस्पताल में भरती हैं, उनके स्वास्थे में सुधार हो रहा है फिलाल मंत्री जी को सास लेने में थोड़ी तकलीफ है लेकिन वे बात चीत कर रहे हैं और साथ ही साथ समाचार पत्र भी पढ़ रहे हैं मुख्या मंत्री ने बताया कि मंत्री जी को बाहर ले जाने का प्रयास हुआ था लेकिन चीकित्सको ने अभी बाहर ले जाने की सला नहीं दि आपको मालूम है कि यहां मेडिका में हम लोग के सिक्षा मंत्री जगनात महतोजी बिगत तस दिनों से एड्मिट हैं इस से पले रिंश में भी थे और कुरोना पोजिटीव हुए थे अभी भी है और अभी यहां के डॉक्तरों से उनकी विस्तरित हाल की जानकारी ली गई और अभी इनके स्वास्त में सुधार है लेकिन रफ्तार थोड़ा कम है कोई भी चीजें अभी दवा के रूप में जो देनी है वो सबी चीजें यहां उपलब्ध हैं और उनको दी जा रही है और मंत्री जी भी पूरी तरीके से कंसर्स हैं और शिरफ अभी उनको सांस लेने में तकलीफ है नहीं तो यह अख़वार भी पढ़ रहे हैं बात्चीत भी करते हैं हाँ यह बात जरूर था कि हम लोगों ने उनको बाहर ले जाने का दो तीन अटेंट लिया था लेकिन मेडिकल जितने भी सलाकार लोग हैं उनसे सला लेने के बाद भी यह रेस्क्यू किया जाता है और ऐसे हालत में सभी लोगों से बाहर ले जाने की मनही की गई और जो इलाज कहीं भी होना है वो पूरी तरीके से हां इलाज चल रहा है और फिलाल इनके हालत में सुधार है आप देख रहे हैं Star D News हर खबर का असर